हेलो गाइज गूड मॉनिंग कैसे आप सब लोग आई होप कि आप सब ठीक होंगे आपका स्वागत है हेमा एंड पंकच के विलोग में तो गाइज अभी सुबे का नास्ता बनना है हमारा सुबे के नास्ते में देखो गोबी भी अची रखी हुई है भार के फ्रीज में रख है आज ममी ने आठा कुछ अलग तरीके से भूद है क्या दाल है ममी मेती दाल लखी है धनिया दाल लख है देखे अच्छे लगते है अलग तरीके से बना रही है आज ममी आलू के पराठे तो आदे पराठे तो बन चुके हैं और बनने हैं और आदे बिलने हैं और साती सात चाई भी बननी है अब इसमें दूद नहीं दालाएं मैंने दूद दालूंगी दाल दिया अच्छा दूद दाल दिया दूद दाल दिया है अब पकेगी चाई पिर नास्ते के साथ करते हैं देखे किते अच्छे लगडे प्राटे अब ये भी आगए है नाके हाई बोल दो मुसे बोलो तब है ठीक है ना आलो के प्राठे काऊगे आलो के प्राठे काईंगे बोल ले है मेरे भी दात में दर्द ठीक है मैं भी खाऊंगे आलो के प्राठे आलो के प्राठे बन गया है यह खाने भी लग गया है बताओ कैसे बनें मंची के साथ अलुके प्राथे मैं तो सौस के साथ है अछा है आछ लगता है आलो के पराटो तो खाले है बड़े टेस्टी होए थे फेट फुल हो गया दिन में हाने की भी कोई जर्वत नहीं है अब मैं किचन की सैटिंग करूंगी देख रहे हो कैसा फैरले का हमारा किचन तो मैं इसकी सैटिंग करती हूं और बटन अर्तन होती हूं फिर मिलती हूं हूए पारए आवाज का आघक में आपको दिखाती है लिए अना आझमारे वस्तों काम उत्तु हूं तो उसकी आवाज आघक कार्यपूं देखें सड़क में तो काम चला है अवाज बिल्कूल भी नहीं सुनाए देरी इसके पापा भी मेरे पीछे-पीछे से आ गए है आप क्यों आए सोबनादी लोग भी आये हुए है तो मैं उनके लिए चाही बनाती हूँ अब जाके नीचे जाके चाही जारा बनाती हूँ फिर बैस आज की वीडियो में इदरी पर अंड करती हूँ अगर आपको मेरी वीडियो पसने आए लाइक करें कमेंट करें शेयर करें सब्सक्राइब करें मिलते हैं मेरे नई विलोग में नई दिन के साथ तब तक के लिए बाई